इंडियन टेलिविजन की दुनिया में हर साल कई सारे शोज देखने को मिलते हैं तेकिन MTV रोरीज पिछले कई सालों से सबसे हिर टीवी रियालिटी शो बना हुआ है ये शो लाखों दर्शकों की बीच अपने एडवेंचर और एक्षन के लिए पसंद किया जाता है शो से जोड़ने के लिए हर साल हजारों की संख्या में लोग अडिशन देने के लिए पहुँचते हैं वहीं शो के जज भी कुछ खास हैं ये स्टार जोज अपने बेबाक अंदास के लिए काफी पॉपुलर और काफी मशूर हैं अपने फांस के बीच लेकिन क्या आपको पत नेहा हो फिर चाहे रनवीचे हो या पृन्स हो रफतार हो ये एक एपिसोट का कितना चार्ज करते हैं पहले बात करते हैं नेहा धूपिया की बॉलवुड एक्ट्रिस और मिस इंडिया नेहा धूपिया पिछले कई सालों से रोडीज का हिस्सा बने हुई है नेहा रोडीज के सीजन रेविलुशन में भी नजर आने वाली है नेहा अपने एक एपिसोड के लिए आठ लाख रुपे चार्ज करती है वही दूसरे नमबर पर हम बात करते हैं निखिल चनामा की निखिल टीवी जगत का एक जाना पहचाना नाम है निखिल करन कुंदरा के शोड़ने के बाद रोडीज से जुड़े आज निखिल शोड़ के एक एपिसोड के लिए नौ लाख रुपे चार्ज करती है वही अब बात आती है रफ्तार की मशूर रैपर सिंगर रफ्तार ने अपने गानों से खूब नाम और खूब शोहरत कमाई है और अब इस पॉपुलर शोव में वो जज के तौर पर दिखाई देते हैं रफ्तार अपने एक एपिसोड के लिए छे लाख रुपे फीज वस्सूल करते हैं वहीं अब बात करते हैं प्रिंस नरूला की रनवीजे सिंग के बाद प्रिंस दर्शोकों के दूसरी सबसे पसंदीदा जज और खिलारी बने हैं प्रिंस खुद सीजन टू के विजेता रह चुके हैं जुसके बाद उन्हें शोव जज करने का मौका मिला प्रिंस अपने एक एपिसोड के लिए आठ लाख फीस लेते हैं वहीं अब बात आती है आखरी जज की यानि की रनवीजे सिंग की रनवीजे सिंग रोडी शो के स्टार हैं रनवीजे शुरू से ही दर्शकों के पसंदीदा रहे हैं फिर चाहे वो कंटेस्टेंट के रूप में हो या जज के तौर पर आज रोडीज और रनवीजे का नाम एक साथ लिया जाता है रनवीजे कून के एक शो के लिए 12 लाख रुपे तक दिये जाते हैं जी हां, यहां पर सबसे मोटी रकम सबसे जादा फीज लेते हैं रनवीजे सिंग जो इस सहो से काफी लंबे समय से जुड़े होए हैं इसके साथ ही शो में ही उन्होंने एंट्री ली थी जुसके बाद सबसे ज़्यादा फीज और सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो जज है वो रनविजे ही हैं और सबसे ज़्यादा फीज भी रहते हैं। हम आप से जाने चाहेंगे कि MTV रोडीज में आपका कौन सा फेवरिट जज है यह हमें कमेंट सेक्शन में बताना बिलकुल ना भूलें।